Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको one piece umbrella cut kurti बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये ढाई मीटर रेयन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो पूरा जो मेरा ढाई मीटर का फैब्रिक है उसे मैंने इस तरह से ट्रायंगल शेप में बिछा दिया है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। एक साइड इसकी बंद वाली साइड है। अभी ऊपर से हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो शोल्डर के लिए मैं छः इंच पर निशान लगाऊंगी क्योंकि मैं इसमें डीप नेक बनाने वाली हूँ। तो शोल्डर हमें छः इंच का लेना है। तो मेरे मेज़रमेंट में शोल्डर चौदह इंच का है तो उसमें हमें तीन इंच कम कर देना है तो ग्यारह इंच होता है। और ग्यारह का हमें हाफ करना है तो साढ़े पाँच इंच होता है और साढ़े पाँच इंच में हमें आधा इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। तो इस तरह से हमें छः इंच पर निशान लगाना है। आप अपनी पसंद से शोल्डर की चौड़ाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी जो हमने छः इंच पर निशान लगाया है उसके नीचे भी हमें छः इंच पर निशान लगाना है। ये हमारे आर्म होल की लंबाई के लिए हम छः इंच पर निशान लगाएंगे। तो जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। तो छः इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी हम लंबाई के लिए निशान लगाएंगे। तो जहाँ से हमने शोल्डर के लिए निशान लगाया है वहाँ से हम लंबाई के लिए 43 इंच कर यानी कि तैंतालीस इंच पर निशान लगाएंगे। तो मैं kurti की लंबाई 43 इंच की रखने वाली हूँ। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ऊपर से हम देख लेंगे कि इसकी कितनी लंबाई आई है। तो ऊपर से मेरी इसकी लंबाई 51 इंच की यानी कि इक्यावन इंच की आई है। तो इस तरह से हमें पूरा जो हमारा घेरा है वहाँ पर इक्यावन इंच पर निशान लगाते जाना है। इस तरह से हमें ऊपर के कोने पर इंची टेप को रखना है और 51 इंच पर यानी कि इक्यावन इंच पर निशान लगाते जाना है और एक राउंड शेप ड्रॉ कर लेना है नीचे की तरफ से। 51 इंच पर निशान लगाते जाएंगे और राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। तो देखिए इस तरह से मैंने राउंड शेप ड्रॉ कर दिया है। नीचे थोड़ा सा हमारा जॉइंट आएगा।
अभी जहाँ पर हमने शोल्डर के लिए निशान लगाया है, वहाँ से हमें कमर की चौड़ाई के लिए चौदह इंच पर एक निशान लगा देना है। ये हमारी कमर की लंबाई रहेगी। अभी जो हमने कमर की चौड़ाई के लिए निशान लगाया है, वहाँ पर हम कमर का चौथा भाग करेंगे और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो आपकी कमर का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है और साइड से इस तरह से लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी इसे हम नीचे तक इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देंगे। जहाँ तक हमने लंबाई के लिए निशान लगाया है वहाँ तक इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। नीचे की तरफ से थोड़ा सा हमारा जॉइंट आएगा तो नीचे का जो बचा हुआ फैब्रिक है उसमें से हम जॉइंट लगा देंगे। इस तरह से हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। तो गले की चौड़ाई के लिए मैं ढाई इंच पर निशान लगाऊंगी, क्योंकि हम इसमें डीप नेक बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई हमें ज़्यादा नहीं लेनी है। अभी पीछे की गले की लंबाई के लिए मैं पाँच इंच पर निशान लगाऊंगी और आगे की गले की लंबाई के लिए मैं छः इंच पर निशान लगाऊंगी। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैंने पाँच इंच पीछे की गले की लंबाई रखी है और छः इंच आगे की गले की लंबाई रखी है। अभी दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी जहाँ पर हमारी आर्म होल वाली लाइन है वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगा देना है शोल्डर स्लोप के लिए और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है। इस तरह से हम तिरछी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी सबसे पहले हमें बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी cutting कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने cutting कर दी है। अभी नीचे जो बचा हुआ फैब्रिक था उसमें से हम जॉइंट लगा देंगे। तो जितना हमारा नीचे वाला पार्ट है उस हिसाब से हमें लंबाई कट कर लेनी है। इस तरह से डबल फोल्ड फैब्रिक को रखते हुए नीचे वाला जितना हमारा घेरा है उतना हम निशान लगाकर लाइन बना लेंगे इस तरह से राउंड में, और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से हमारे दो जॉइंट होंगे। अभी जो हमने जॉइंट के लिए फैब्रिक कट किया है उसे हमें इस तरह से जहाँ पर भी हमारा जॉइंट आता है वहाँ पर इस तरह से रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है, ऊपर वाले पार्ट में भी और नीचे वाले पार्ट में भी। अभी इसमें से हम एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेना है और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की cutting कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने cutting कर दी है और ये हमारे दो पार्ट है आगे और पीछे के लिए। अभी इसमें से मेरा थोड़ा सा ही फैब्रिक बचा था तो इसकी मैं छोटी स्लीव बनाने वाली हूँ। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछा हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैं चार इंच की रेडी करने वाली हूँ। तो डेढ़ इंच फैब्रिक हमें एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने साढ़े पाँच इंच पर तो इसकी लंबाई मैंने साढ़े पाँच इंच की रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने साढ़े आठ इंच की रखी है। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि हम इसमें चार इंच की स्लीव बनाने वाले हैं। तो बंद वाली साइड से भी हमें ढाई इंच पर निशान लगा देना है।
और ढाई इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी खुली हुई साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएँगे सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जैसे हम नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से मेरी स्लीव की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच की है तो डेढ़ इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है तो मैंने सात इंच पर निशान लगाया है। आपकी जो भी स्लीव की चौड़ाई है उसका चौथा भाग करके डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी हमें इसकी cutting कर देनी है। तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी cutting कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी cutting कर दी है और ये हमारी दो स्लीव है। अभी हम फ्रंट पार्ट में पट्टी अटैच करने वाले हैं तो मैं सेम फैब्रिक की पट्टी अटैच करने वाली हूँ। आप चाहे तो कॉन्ट्रास्ट कलर की पट्टी भी लगा सकते हैं। तो पट्टी की चौड़ाई मैंने चार इंच की रखी है और इसकी लंबाई मैंने दस इंच की रखी है। अभी पट्टी को हम इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे और साइड में और नीचे की तरफ से हमें इसमें सिलाई लगाकर पट्टी को सीधी साइड पर पलट देना है। तो देखिए मैंने पट्टी को सीधी साइड पर पलट दिया है। अभी मैंने ये गोटा पट्टी की किनारे वाली यानी कि समोसे वाली लेस ली है। तो इसे हमें दोनों साइड से इस तरह से किनारे के ऊपर अंदर की तरफ रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। नीचे की साइड हम सिलाई नहीं लगाएंगे, सिर्फ इसके दोनों साइड पर हमें पट्टी को सिलाई लगाते हुए अटैच कर देना है। तो देखिए इस तरह से मैंने लेस को अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से, नीचे मैंने लेस को अटैच नहीं किया हुआ है। अभी हमें फ्रंट का पार्ट लेना है और इसे इस तरह से हम डबल फोल्ड कर लेंगे और बिल्कुल सेंटर में हमें एक लाइन बना लेनी है ताकि हमें पट्टी अटैच करने में आसानी हो। तो बिल्कुल सेंटर में हम एक सीधी लाइन बना लेंगे। चौक की मदद से इस तरह से हमें बिल्कुल सीधी लाइन बना लेनी है फ्रंट पार्ट में। उसके बाद हम पट्टी को इसके ऊपर रखेंगे, जो हमने लाइन बनाई हुई है उसके ऊपर हमें पट्टी को रखना है। तो ध्यान रहे पट्टी हमारी टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए। तो इसके लिए पहले हम इसमें पिंस लगा लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। तो पहले हम इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे। एक इंच तक पट्टी हम ऊपर की तरफ सरकाते हुए रखेंगे। उसके बाद हम दोनों साइड में और नीचे की तरफ भी इसमें सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने इस तरह से इसमें सिलाई लगाकर पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी जो ऊपर की तरफ हमारी एक्स्ट्रा पट्टी है उसे हम कट कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें गले पर पट्टी अटैच करेंगे। तो उसके लिए मैंने ये तिरछी पट्टी कट की हुई है, इसे सीधी साइड से ही गले के ऊपर रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें पट्टी को डबल फोल्ड कर लेना है और उल्टी साइड पर पलट देना है।
और इसी तरह से बैक नेक के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे। सीधी साइड से ही पट्टी को रखते हुए हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे और पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हमें अंदर की तरफ मोड़ देना है। तो देखिए मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी हम इसमें इलास्टिक अटैच करने वाले हैं, तो हम पट्टी अटैच करेंगे तो टॉप का पार्ट हमें उल्टा रखना है। और इस तरह से मैंने ये तीन इंच चौड़ी पट्टी कट की हुई है। तो पट्टी की जो बॉर्डर है उसे हमें इस तरह से अंदर की तरफ आधा इंच तक फोल्ड करना है। ऊपर की साइड को और नीचे की साइड को भी हमें पट्टी को आधा इंच तक अंदर की तरफ फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो टॉप वाला पार्ट हमें उल्टा ही रखना है। मैं इसमें इलास्टिक अटैच करने वाली हूँ तो इसीलिए मैं अंदर की साइड पर पट्टी लगा रही हूँ। अगर आप डोरी पास करना चाहते हैं तो आप सीधी साइड पर पट्टी लगा सकते हैं। और इसी तरह से बैक पार्ट में भी हमें पट्टी को दोनों साइड से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। इसमें हम केसी बनाएंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। तो ध्यान रहे जहाँ पर हमने कमर की चौड़ाई कट की थी वहीं पर हमें पट्टी को लगाना है। अभी इसमें मैं इलास्टिक लगाने वाली हूँ, तो इलास्टिक की लंबाई आपको उतनी लेनी है जितनी आपकी कमर की चौड़ाई है, उससे दो इंच कम का इलास्टिक लेना है। तो एक साइड से मेरी कमर की चौड़ाई पंद्रह इंच की है तो मैंने तेरह इंच का इलास्टिक लिया हुआ है। तो दोनों साइड मिलाकर हमारी तीस इंच की कमर की चौड़ाई होती है। तो आगे और पीछे वाले पार्ट में पंद्रह पंद्रह इंच की चौड़ाई आएगी, तो उसमें दो इंच इलास्टिक हमें कम कर देना है। तो इस हिसाब से मैंने तेरह इंच का इलास्टिक लिया हुआ है। अभी जो हमने पट्टी अटैच की है उसमें से हमें इलास्टिक को सेफ्टी पिन की मदद से पास कर लेना है। अभी एक साइड पर हम इसमें इलास्टिक में पिंस लगा लेंगे ताकि ये इलास्टिक हमारा बाहर ना निकल आए। तो इस तरह से हम पहले इसे पिन से सिक्योर कर लेंगे एक साइड से इलास्टिक को, उसके बाद दूसरी साइड से निकालते हुए हम इसमें सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से दूसरा वाला जो पार्ट है उसमें भी हम इलास्टिक को पास कर लेंगे जो हमने पट्टी लगाई हुई है उसमें से। तो देखिए इस तरह से मैंने इलास्टिक को पास कर लिया है फ्रंट पार्ट में भी और बैक पार्ट में भी। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। दोनों साइड से हमें इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो सिंपली हमें स्लीव को उल्टा रखना है और सेंटर से ही हम स्लीव को अटैच करेंगे। सेंटर से स्लीव को अटैच करने से इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छे से आती है। उसके बाद हम स्लीव को अटैच करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड पर भी हम स्लीव को अटैच कर लेंगे और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे हम डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे।
तो देखिए मैंने स्लीव को अटैच कर लिया है और स्लीव की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। दोनों स्लीव को मैंने अटैच कर लिया है। अभी हमें kurti को उल्टा कर देना है और साइड से जहाँ पर हमारे स्लीव और चेस्ट का मेजरमेंट आता है वहाँ से हमें दो इंच पर निशान लगाते हुए सिलाई लगानी है फिटिंग की। और जो हमने इलास्टिक लगाया हुआ है वहाँ पर हम सिर्फ एक इंच का ही गैप रखते हुए इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देंगे ऊपर से लेकर नीचे तक। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी अगर आप चाहे तो इसकी साइड में रेडीमेड डोरी लगाना चाहते हो तो आप डोरी भी लगा सकते हैं डेकोरेशन के तौर पर, या फिर आप चाहे तो इसे ऐसे भी रख सकते हो, या फिर आप कॉन्ट्रास्ट कलर की डोरी बनाकर इसकी साइड में इस तरह से ऐसे ही डेकोरेटिव तरीके से लगा सकते हो दोनों ही साइड में। और इसी के साथ ही हमारी one piece umbrella cut kurti बनकर रेडी हो चुकी है। हमने जो सेंटर में पट्टी लगाई हुई है आप उसके ऊपर कोई बटन्स भी अटैच कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.